की फर्स्ट क्लास के अंदर ले रहे हैं SEO, मेटा SEO कैसे किया जाता है, ठीक है। किसी भी प्रोडक्ट का आपको अगर मेटा SEO करना है, ठीक है, तो उसके लिए आपके पास एक लिस्ट होनी चाहिए, लिस्ट ऑफ पॉइंट्स कि आपको क्या-क्या उसमें मेटा SEO करना होता है, राइट। तो मेटा SEO जो हम करेंगे उसके अंदर Shopify के प्रोडक्ट्स का कर रहे हैं हम लोग। किसी भी तरीके का प्रोडक्ट आप प्रिंट ऑन डिमांड यूज कर रहे हो या ड्रॉप, ड्रॉप शिपिंग कर रहे हो या आपके खुद के प्रोडक्ट्स भी हैं, ठीक है। तो उसमें मेटा SEO करने के लिए मेन आपको क्या-क्या डिटेल्स चाहिए होती है उसमें अपडेट करने के लिए, ताकि वो गूगल सर्च पे जाए, ओके। तो उसके लिए आपको सबसे पहले क्या चाहिएगा, प्रोडक्ट का टाइटल, ठीक है। आपका प्रोडक्ट टाइटल रिसर्च कैसे करना है हम पहले वो सीखेंगे। उसके बाद उसकी डिस्क्रिप्शन कहाँ से और लेनी है हमें, ठीक है, वो टूल सीखेंगे। उसके बाद में आपको जो टैग्स है वो कहाँ कहाँ से टैग्स लेने ताकि आपका जो प्रोडक्ट है वो हर जगह पे सर्च हो, भले वो गूगल हो, बिंग हो, याहू हो या कोई भी प्लेटफॉर्म्स हो, ठीक है। तो वहाँ पे कैसे सर्च में जाएंगे उसके लिए हमें जो टैग्स है उसको किस किस कैटेगरी के लेने चाहिए, ठीक है। एक होते हैं एक नॉर्मल कीवर्ड्स या टैग्स होते हैं, एक लॉन्ग टेल होते हैं, ठीक है। तो इस तरीके के डिफरेंट तरीके के टैग्स होते हैं वो सीखेंगे। उसके बाद हम सीखेंगे मेटा पेज टाइटल, ठीक है, वो कैसे लेना है, कितने पिक्सल्स में होना चाहिए, गूगल पे वो कैसे दिखता है, ठीक है। तो हम इसके बारे में एक एक पॉइंट को एक एक को रीड करेंगे कि हम लर्न करेंगे किस तरीके से करना है, ठीक है। उसके बाद नेक्स्ट आता है मेटा प्रोडक्ट डिस्क्रिप्शन। इसकी डिस्क्रिप्शन हमको कैसे लेनी है पिक्सल्स में। गूगल का पिक्सल सिस्टम होता है कि जितने वर्ड्स होते हैं उतने पिक्सल्स काउंट करता है वो, एक एक सिंगल सिंगल कैरेक्टर को। जैसे एक कैपिटल आपने लिखा तो उसके पिक्सल्स है ना, अगर वो दस ले रहा है तो स्मॉल में लिखोगे तो उसके पिक्सल्स चार या पांच ले रहा है, ओके। तो पिक्सल से टाइटल है ना क्रिएट होता है, ओके। तो उसके लिए कौन सा टूल यूज करते हैं वो सीखेंगे। उसके बाद सीखेंगे अपन मेटा प्रोडक्ट डिस्क्रिप्शन, ये भी उसी टूल से सीखेंगे कि पिक्सल से हमें ना मेटा प्रोडक्ट डिस्क्रिप्शन कैसे बनानी है अपनी रिसर्च से, ओके। फिर लास्ट सीखेंगे अपन photo L T text SEO. ये भी बहुत इंपॉर्टेंट बात होता है कि फोटो को आप कभी भी आप कोई चीज प्रोडक्ट सर्च कर रहे हो या कोई इमेज सर्च कर रहे हो तो वो इमेज सर्च हो जानी चाहिए आपके SEO से, ओके। तो आप फोटो में आपका SEO टेक्स्ट कैसे डालोगे और उसमें SEO अपडेट करने के लिए कैसा आपको रिसर्च करनी है कीवर्ड्स की, तो वो हम सीखेंगे। और ये छह पॉइंट जो है, छह पॉइंट में सभी के अंदर मेन सर्च जो गूगल पे कीवर्ड्स होते हैं वो सभी कीवर्ड्स हर एक में अलग-अलग आने चाहिए। एग्जाम्पल के लिए मैं एक आइडिया बता देता हूँ आपको, जैसे अगर आपको टी शर्ट का अगर SEO कर रहे हो, ProductSEO, राइट, तो टी शर्ट को क्या-क्या डिफरेंट नामों से बुलाया जाता है, राइट। तो प्रोडक्ट टाइटल में अगर जैसे टी लिख दिया, T double E, okay, product description है तो उसमें टीज लिख दिया, T double E S, okay. Product tags है तो उसमें टी डॉश डॉट शर्ट लिख दिया या टी शर्ट्स लिख दिया या टी शर्ट लिख दिया कंटिन्यू में। तो ऐसे करके टी शर्ट को क्या-क्या नामों से बुलाया जाता है, ओके, उसके अल्टरनेट नेम क्या है, वो सारे नेम है ना हर एक के अंदर अलग-अलग आने चाहिए, ओके। जितना ज्यादा कीवर्ड्स होंगे उतना ज्यादा आपका प्रोडक्ट जो है वो सर्च में जाएगा। क्लियर, इतना बात आप समझ गए, ठीक है। अब हमें जो ProductSEO करना है उसके लिए एक बेस्ट टूल है जिससे हम आ, सारे जो भी हम कंटेंट जहां से भी रिसर्च करेंगे उसको वेरीफाई करने के लिए हमारे पास एक टूल है। उस टूल का नाम है जो अभी के लिए फ्री है, आज की डेट में जब हम क्लास कर रहे हैं उस दिन के लिए, उस दिन तक तो अभी फ्री है, इसके कोई चार्जेस नहीं है, to the web dot com, Okay, to the web dot com में जाएंगे आप, होम पेज पे आते ही यहाँ पे देखेंगे टूल्स का ऑप्शन आ रहा है। ओके, इसमें चैट जीपीटी भी है और इसकी सर्विसेज भी है। तो हम अभी टूल्स को यूज करेंगे इसके। तो टूल्स पे जब आप क्लिक करोगे तो टूल्स में आप नीचे जाओगे तो इसमें काफी सारे टूल्स हैं। ओके, इसमें फर्स्ट ही टूल आ जाएगा आपका test title and meta description visible in Google. Okay, next आ जाएगा find keywords and topic on any pages. Third आ जाएगा सर्च इंजन सिमुलेटर। इस तरीके के बहुत सारे, लेकिन हम आज सीख, आज जो सीख रहे हैं अभी ये क्लासेस, वो है क्लासेस है SEO की, मेटा SEO की। ओके, कि SearchEngineOptimization कैसे किया जाता है किसी प्रोडक्ट का। वो आप Shopify में भी करें, आप अगर विक्स में भी करें, या फिर आप वर्डप्रेस में करें, किसी भी वेबसाइट डिजाइन कर रहे हैं उसमें कोई भी प्रोडक्ट डाल रहे हैं, कोई भी सर्विसेज डाल रहे हैं, तो उसका अपने को मेटा SEO कैसे किया जाता है। ठीक है, तो हमारी क्लासेस मेटा SEO की है। तो आपको ये फर्स्ट ऑप्शन है, इस पे जाना है, test title and meta description visible in Google. ठीक है, तो गूगल पे जो विजिबल होगा वो आपको है ना ये टूल लाइव शो करेगा कि ये किस तरीके से है ना आप जब जो भी कंटेंट रिसर्च करके आपने कंटेंट लिया है वो वेरीफाइड है वहाँ गूगल पे डालने के लिए पिक्सल्स में, कि वो लुक वो अपडेट करने के बाद में गूगल में कैसा दिखेगा। तो आप जब ये पेज खोलेंगे तो आपको ऊपर जो लिंक का ऑप्शन आ रहा है यहाँ पे आपको कुछ भी नहीं करना है, किसी लिंक से जनरेट करके आप उसका मेटा टाइटल और डिस्क्रिप्शन निकाल रहे हो तो ये उसके लिए, तो हमें वो नहीं करना है, हमें अपने स्पेसिफिक प्रोडक्ट का रिसर्च करनी है। ओके, तो हमें क्या करना है कि यहाँ पे पेज टाइटल का ऑप्शन दिया हुआ है। ओके, तो यहाँ पे हम जो भी रिसर्च करेंगे SEO में कि पेज टाइटल हमें क्या लेना है, उसकी रिसर्च करने के बाद हम उसको कॉपी पेस्ट करके यहाँ डालेंगे तो ये हमें सजेस्ट करेगा कि यहाँ पे ऊपर जो आप बॉक्स देख रहे हैं ये दिखा रहा है गूगल पे कैसा, मोबाइल डेस्कटॉप व्यू में कैसा दिखेगा, और ये जो सेक्शन दिखा रहा है आपको टाइपिकल मोबाइल रिजल्ट, ठीक है, तो मोबाइल में कैसा दिखेगा वो। ओके, तो आपको लाइव रिजल्ट दिखाएगा गूगल पे वो कैसा दिखेगा मोबाइल व्यू में और डेस्कटॉप व्यू में। तो आप पेस्ट टाइटल या कॉपी पेस्ट करोगे तो आपको यहाँ पे शो करेगा वो पिक्सल्स कि ग्रीन में पिक्सल रहेगा तो वहाँ पे आपको क्या डिटेल्स आ रही है वो हम सीखेंगे। फिर डिस्क्रिप्शन डालते हैं तो वो है ना गूगल पे कैसी दिखती है और उसमें कितना पिक्सल्स होना चाहिए। ओके, तो ये एक टूल है जो आपको बहुत हेल्प करेगा आपके पिक्सल्स को गूगल पे कैसा लाइव दिखेगा उसको दिखाने के लिए, डेमो के लिए। ठीक है, ये हमें रिसर्च में हेल्प नहीं करेगा, आपको मेटा जो SEO कर रहे हो उसकी रिसर्च में हेल्प नहीं करेगा, लेकिन उस कंटेंट को गूगल पे लाइव कैसे देखोगे और गूगल के हिसाब से उसके पिक्सल्स कितने होने चाहिए, ये उसके लिए टूल है। ओके, अब नेक्स्ट आ जाते हैं हम लोग प्रोडक्ट रिसर्च पे। ओके, तो हम जो प्रोडक्ट रिसर्च करेंगे उसके अंदर ये करेंगे, जब भी हम प्रोडक्ट रिसर्च कर रहे हैं तो अगर हम डेटा का बना रहे हैं उसका प्रोडक्ट रिसर्च का, आपको बहुत तरीके से SEO का जब काम मिलता है किसी प्रोडक्ट का तो ऐसा मिलता है कि आपको जो आपके जो भी है ना कंपनीज है या प्रोजेक्ट जहाँ से आपको मिल रहे हैं वो आपको इमेजेस दे देते हैं। ओके, इमेजेस देंगे और उस इमेज के थ्रू आपको प्रोडक्ट SEO करना है, ठीक है। जितने भी आपको प्रोडक्ट SEO मिलते हैं आपको प्रोजेक्ट्स, वो इसी तरीके से मिलते हैं 99% की आपको इमेजेस दी जाती है और उसका आप SEO करके देना है। तो आप जब भी आप विंडोज के अंदर काम करते हैं, हम जो ये क्लासेस ले रहे हैं आईमैक पे ले रहे हैं, ठीक है, इसमें इंटरफेस थोड़ा अलग हो सकता है लेकिन फीचर्स आपके विंडोज में भी वैसे ही रहेंगे। ओके, तो आपको जब भी आप प्रोडक्ट SEO करोगे तो आपको ये फॉर्मेट मैं आपको है ना डिस्क्रिप्शन में भी दे दूंगा और आपको भी डिटेल भेज दूंगा इसकी, तो आपको कॉपी पेस्ट करके एक मास्टर शीट में रखना है। आपको वो मास्टर शीट जो बनानी है वो आपको बनानी है वर्ड, माइक्रोसॉफ्ट वर्ड में। ओके, नोटपैड में नहीं बना के हम बनाएंगे इसको माइक्रोसॉफ्ट वर्ड में। वो क्यों बनाएंगे? जब इमेजेस आपको आती है, एग्जांपल के लिए कोई भी इमेज आई, वो इमेज को आपको सबसे टॉप पे प्रोडक्ट की इमेज को कॉपी पेस्ट माइक्रोसॉफ्ट वर्ड के अंदर टॉप पे इमेज को पेस्ट करके रखना है, ताकि जब आप वो डेटा को आपके जिसने भी प्रोजेक्ट दिया है उसे आप वापस जब फाइल्स दे रहे हो तो उसे पता हो कि इस इमेज का SEO किया हुआ है, करेक्ट। क्योंकि हर एक की जो भी है ना डिजाइन होती है, अगर किसी कोई भी प्रोडक्ट सेल कर रहा है उस प्रोडक्ट का अलग यूनिक नेम होता है, राइट। अगर शूज भी कोई सेल कर रहा है तो वो फॉर्मल शूज होगा, ब्लैक कलर का होगा, ऑफिशियल होगा, कुछ ना कुछ अलग कैटेगरी होगी उसकी। हर एक शूज का एक अलग प्रोडक्ट नेम होता है, राइट। तो इसलिए हमें वर्ड माइक्रोसॉफ्ट वर्ड के अंदर उसकी फाइल क्रिएट करनी है एक न्यू, ये जो फॉर्मेट है उसको कॉपी पेस्ट करना है। उसके बाद जो भी इमेज का आप SEO कर रहे हो उस इमेज को यहाँ पे कॉपी पेस्ट करके रखनी है। तो इमेज हमेशा आपके सामने रहेगी इस, आ, इस वाले फॉर्मेट के अंदर, राइट। जब आपने यहाँ पे इमेज को कॉपी पेस्ट कर लिया है, मैं यहाँ लिख देता हूँ आपको image copy and paste here, okay, ठीक है। तो आपको आइडिया रहेगा यहाँ पे है ना प्रोडक्ट की इमेज कॉपी पेस्ट करनी है। जब आप प्रोडक्ट की इमेज कॉपी पेस्ट कर दोगे तो सबसे पहला काम है आपको प्रोडक्ट का टाइटल बनाना है, राइट। तो प्रोडक्ट टाइटल बनाने के लिए सबसे अच्छे दो टूल्स हैं जो फ्री है। सबसे मेन टूल है वो तो वर्ल्ड वाइड ही फ्री है, जो है Google, Google dot com. Okay, Google dot com पे जब भी आप कोई भी प्रोडक्ट रिसर्च करते हो, SEO करते हो, तो आपका सबसे पहला टूल क्या आता है कि वो प्रोडक्ट किस मार्केट में सेल हो रहा है। ओके, जैसे कि हम यूएसए का सीखने वाले कि यूनाइटेड स्टेट में के प्रोडक्ट्स है और हम वो सेल करने वाले हैं। ओके, और मुझे उसका प्रोडक्ट का SEO करना है, वो प्रोडक्ट मेरा है और मैं SEO कर रहा हूँ उसका, ठीक है। तो जब उसका SEO करोगे तो सबसे पहला आपका काम होगा कि आप जो भी चीज सर्च कर रहे हो वो यूनाइटेड स्टेट में वो कंटेंट सेल हो रहा है, उसका SEO चाहिए आपको। ओके, तो एग्जाम्पल के लिए आप कोई भी है ना, पहले तो इमेज लेंगे, तो आप यहाँ पे इमेज वाले बटन पे क्लिक करेंगे, सर्च के पास ही यहाँ पे एक आ, आपका कैमरे का आइकन आ रहा है, उस पर क्लिक करेंगे, या ड्रैग एंड ड्रॉप भी कर सकते हैं, अपलोड भी कर सकते हैं। ओके, तो हम अपना जो भी इमेज है, जो भी आपकी जिस प्रोडक्ट का आपको SEO करना है उसकी जो इमेज है, हम उस इमेज पे जाएंगे। ओके, तो उस इमेज को हम करेंगे यहाँ पे ड्रैग एंड ड्रॉप। ओके, तो मैंने ये इमेज ले रखी है और हम करें इस वाली इमेज का SEO. ओके, ये स्पोर्ट्स ब्रा और इसकी डिजाइन कौन सी हमें नहीं पता है, ठीक है। हमें इसकी डिजाइन पहले ट्रैक करनी है कि इस प्रोडक्ट की डिजाइन किस नाम से बिक रही है यूएसए के मार्केट में। ओके, तो इसकी रिसर्च कैसे करेंगे, तो इस इमेज को हम लोग क्या करेंगे, यहाँ पे करेंगे हम ड्रैग एंड ड्रॉप गूगल पे। ओके, तो गूगल पे जब ड्रैग एंड ड्रॉप करेंगे तो आप देखेंगे कि यहाँ पे सिलेक्शन आ जाएगा। आपको प्रोडक्ट को सेलेक्ट करना है, प्रोडक्ट एरिया को, ताकि आपको प्रोडक्ट की डिजाइन का नाम और कलर और वो प्रोडक्ट किस नाम से सेल हो रही है वो आपको दिखे, ठीक है। इसके लिए एक की पॉइंट है जो आपको नोट करके रखना है। प्रोडक्ट का जब भी आप, अ, SEO करते हैं, product title, description, tags, meta tags, जितना भी आप इसमें छह स्टेप फॉलो कर रहे हैं, इसकी की क्या है, कि मेन की क्या है जिससे आपको प्रोडक्ट सर्च करना है। मेन की है आपका प्रोडक्ट। प्रोडक्ट क्या है, अब प्रोडक्ट के पार्ट्स होते हैं कि आपको SEO कैसे करना है, ठीक है। तो हम एग्जांपल के लिए इमेज को देखते हैं पहले, इसी से हम लेंगे कि इस प्रोडक्ट का क्या, अ, टाइटल होना चाहिए या फिर सर्च कैसे करना है हमें, राइट। तो इसका सबसे पहले क्या चीज है, प्रोडक्ट का कलर। आपका प्रोडक्ट का कलर क्या, कौन सा है, ठीक है। जैसे हम अलग-अलग देखते हैं तो सब सारे प्रोडक्ट की अलग-अलग कलर है। जैसे हम स्पोर्ट्स ब्रा का कर रहे हैं तो इस पे कौन सी डिजाइन है, ठीक है। तो आपके प्रोडक्ट का कलर क्या है, अगर ब्लैक कलर का टी शर्ट है, व्हाइट कलर का टी शर्ट है या ब्लैक कलर की स्पोर्ट्स ब्रा है एग्जाम्पल के लिए, ठीक है। तो आप उसका पहले कलर लोगे, जैसे मैं ये वाला ले रहा हूँ, ठीक है, फर्स्ट वाला, तो इसमें हमने ब्लैक कलर की है, ठीक है। तो, तो पहले आप लोगे प्रोडक्ट का कलर, कलर नेम, ओके। तो ये होगा आपका प्रोडक्ट टाइटल कैसे बनेगा, उसमें क्या-क्या चीज आनी चाहिए। पहला आएगा आपका प्रोडक्ट का कलर नेम, ठीक है। फिर सेकंड आएगा इस प्रोडक्ट में डिजाइन क्या है, तो डिजाइन नेम, ठीक है, या प्रिंट नेम, आप जो भी बोलेंगे वो आप इसको लिख सकते हो कि डिजाइन नेम लिखना है आपको, प्रिंट नेम लिखना है, जो भी चीज आप चाहते हो वो रखोगे, तो उसका नाम क्या है, करेक्ट। उसके बाद थर्ड ऑप्शन आता है आपका कि ये प्रोडक्ट क्या है, ये किस कैटेगरी का है, ठीक है। तो प्रोडक्ट क्या है, ये स्पोर्ट्स ब्रा है, अगर टी शर्ट है तो टी शर्ट है, कैप है तो कैप है, ठीक है। जो भी प्रोडक्ट का नाम है तो आएगा इसमें प्रोडक्ट नेम, क्लियर, ठीक है। तो फिर आएगा प्रोडक्ट नेम, उसके बाद आएगा आपका कि नेक्स्ट, इसके बाद प्रोडक्ट नेम के बाद में ये किसके लिए, ओके, कौन सी कैटेगरी है, कौन सी जनरेशन को आप है ना टारगेट कर रहे हो, ठीक है। स्पोर्ट्स ब्रा है तो ऑब्वियसली वुमेन्स के लिए, ठीक है। टी शर्ट है अगर गर्ल्स के लिए सेल कर रहे हो तो गर्ल्स टी शर्ट हो जाएगा, वुमेन्स के लिए कर रहे हो तो वुमेन्स, बॉयज के लिए कर रहे हो बॉयज, ठीक है। अगर कोई गैजेट सेल कर रहे हो आप, जैसे कि आपने है ना हेडफोन सेल कर रहे हो, तो वो सभी के लिए हो जाता है, यूनिसेक्स हो जाता है कि सभी जनरेशन यूज कर सकती है, राइट। लेकिन अगर आप वॉच सेल कर रहे हो तो वॉच किसके लिए हुई, वुमेन्स के लिए हो सकती है, किड्स के लिए हो सकती है, मेंस के लिए हो सकती है, बॉयज के लिए हो सकती है। तो आपको उसके बाद लेना है इसकी है ना कैटेगरी, ओके, कि किस कैटेगरी को आप टारगेट कर रहे हो, ओके। तो आ जाएगा कैटेगरी, ठीक है, कि किस कैटेगरी में। तो एग्जाम्पल इसके लिए हम लिख लेते हैं, जैसे मेंस हो गई या फिर वुमेन्स हो गया, फिर गर्ल्स हो गया, ठीक है, या, या फिर है ना आपका बॉयज हो गया, ठीक है, जिस भी कैटेगरी में कर रहे हो आप, ठीक है, तो उसका आएगा, ठीक है। और लास्ट में <clears throat> जी पूछे, बिल्कुल वही मैं अभी आपको सिर्फ एक की बता रहा हूँ, आपको क्या क्या नोट करके रखना है इसका। आप पूरा टाइटल बनाओगे, डिस्क्रिप्शन बनाओगे, उसमें पूरे में आपकी ये की लाइन है, एक फॉर्मूला है जिसे आपको हमेशा फॉलो करना है कोई भी SEO करते हो तो। ओके, और लास्ट में आएगा आपका ब्रांड या फिर बिजनेस नेम, जो भी आपकी ब्रांड है, जो भी आपका बिजनेस है, है ना, उसका नाम आएगा। इसको आप मॉडिफाई करके थोड़ा आगे पीछे कर सकते हो। ब्रांड नेम सबसे पहले ले लिया, ओके, उसके बाद प्रोडक्ट का नाम, प्रोडक्ट का कलर नेम आ गया, प्रोडक्ट की डिजाइन नेम आ गया, फिर प्रोडक्ट नेम आ गया, फिर आपको कैटेगरी आ गई। तो आप इसको थोड़ा सा मॉडिफाई कर सकते हो अपनी चॉइस के हिसाब से, ओके। लेकिन जब भी आप ब्रांड नेम कैसे पता होगा, अगर ब्रांड नेम किसी आप ब्रांड के लिए प्रोजेक्ट ले रहे हो और काम कर रहे हो तो आपको ब्रांड नेम पता होगा, राइट। लेकिन अगर जैसे हमारी कंपनी कुछ प्रोजेक्ट देती है तो हम अपनी ब्रांड जो है उसके नाम डिस्क्लोज ही करते हैं, ओके, तो हम उसको ब्रांड नेम नहीं देते हैं हमारे प्रोजेक्ट्स में, ओके। लेकिन हम क्या डिटेल्स देते हैं उन्हें, ये देते हैं कि आगे का जो बाकी SEO है वो प्रोजेक्ट्स आपको कंप्लीट करने हैं, ठीक है। ब्रांड नेम हम खुद ऐड कर लेते हैं उसमें, राइट। तो ब्रांड नेम की स्पेस हमारे लिए इजी हो जाती है कि हमको उसको लास्ट में रखना है या फिर फर्स्ट में रखना है, क्लियर। तो ये एक फॉर्मूला है आपको प्रोडक्ट टाइटल बनाने के लिए, ठीक है। तो अब प्रोडक्ट टाइटल का मैंने फॉर्मूला यहाँ पे आपके लिए नोट कर लिया है। अब हम इसकी इसी के नीचे प्रोडक्ट टाइटल बनाएंगे कि प्रोडक्ट टाइटल कैसे बनाना है, ओके। अब प्रोडक्ट टाइटल बनाने के लिए क्या किया हमने, ये जो इमेज है इसको हमने गूगल के ऊपर अपलोड कर दिया है, करेक्ट। अब अपलोड करने के बाद आपको है ना इससे रिलेटेड डिजाइन आ जाएगी जो भी इस तरीके की मार्केट में सेल हो रही है, ओके। तो आप इस तरीके की डिजाइन देख सकते हो, कौन सी डिजाइन है जो इससे मैच हो रही है, ओके। तो आप उस तरीके की उसकी जो भी टाइटल्स है उसको आप देखोगे कौन सा टाइटल लेना मेरे को यहाँ से पिक करना है। यहाँ से जो आप टाइटल लोगे उसी को आपको, उसी से आपको पूरी प्रोडक्ट रिसर्च करनी है, ओके। जितना भी मेटा SEO होगा फिर वो जो टाइटल सर्च हो गया उसी से आपका मेटा, मेटा SEO होगा, ओके। इसके लिए एक टिप पॉइंट है जिसको आपको हमेशा नोट करके रखना चाहिए आपकी डायरी में, कभी भी किसी भी ब्रांड का नाम आपको इसके अंदर यूज नहीं करना है आपके SEO के अंदर, किसी भी अदर ब्रांड का, जिस ब्रांड के लिए आप काम कर रहे हो उसका अगर नाम यूज करते हो, अगर वो अलाउ करता है तो ही आपको उसका ब्रांड नेम यूज करना है, अदरवाइज आप किसी भी अदर ब्रांड का नाम यूज नहीं कर सकते हो किसी भी टाइटल, डिस्क्रिप्शन और किसी के भी अंदर, ओके। जैसे अंडर एम्यूर का नाम आ रहा है, ये एक ब्रांड है, ओके। जुम्बा आ रहा है तो आप देख सकते हो यहाँ पे वेबसाइट का भी नाम, नाम भी आ रहा है, Zumba shop dot in, right, ठीक है ना। तो आपको क्या करना है ना, कभी भी इस तरीके का रिसर्च करते हुए आपको किसी भी ब्रांड का नाम नहीं लेना है, ओके, ठीक है। तो प्रोडक्ट टाइटल बनाने में आपके लिए मेन की पॉइंट है कि आपको ब्रांड का नाम नहीं लेना है, ठीक है। फिर जैसे ही हमने ना इस, जी बोलिए।
हाँ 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 हाँ, सिमिलर मिलेगा। ओके, एग्जैक्ट नहीं मिलेगा बट सिमिलर मिलेगा। ओके, मैं आपको बताता हूँ कैसे है ना, ठीक है। अब, अब पहले तो हमें क्या करना था, प्रोडक्ट रिसर्च जो भी करते हैं, तो मैंने आपको बताया था कि आप इमेज अपलोड करते हो गूगल पे, तो आपको यूएसए का अगर आप मार्केट को टारगेट कर रहे हो कि यूएसए का SEO करना है प्रोडक्ट का, यूएसए में टारगेटेड रखने हैं प्रोडक्ट, तो हमें क्या करना है कि गूगल जो हमें रिसर्च करके दे वो यूएसए की करके दे, ठीक है। उसके लिए हमने क्या किया है, वो स्पोर्ट्स ब्रा है फॉर वुमेन या गर्ल, ठीक है। तो हम क्या लिखेंगे यहाँ पे, सबसे पहले जो भी आपने रिसर्च किए हुए हैं आपको देखो ब्लू में आने लग जाएंगे पहले जितने भी रिसर्च कर रखे हैं, राइट। लेकिन यहाँ पे आएगा रिलेटेड टू रिसेंट सर्च, ठीक है। तो या तो आप इसको सर्च कर सकते हो या आपका प्रोडक्ट क्या है, आपका प्रोडक्ट है स्पोर्ट्स ब्रा, ठीक है। तो आप यहाँ पे सर्च करोगे स्पोर्ट्स ब्रा फॉर वुमेन, ठीक है, या सिर्फ आप लिखोगे स्पोर्ट्स ब्रा, है ना, तो स्पोर्ट्स ब्रा लिखोगे आपको ऑटोमेटिक सर्च हो जाएंगे ये, ये बेस्ट सर्चेज है इसके, ठीक है। तो अभी ये सर्चेस कर रहे हैं जहाँ की आपकी लोकेशन है, जैसे हम इंडिया में बैठे हैं और इंडिया में हम ये टाइटल सर्च कर रहे हैं तो ये इंडिया का बता रहा है, ठीक है। तो अपन ने इस पे क्लिक कर दिया sports, sports bra for women, okay, ये सर्च कर लिया। यहाँ सर्च करते ही आपके पास ऊपर सेटिंग का बटन आ जाएगा, यहाँ, यहाँ लिखा है क्विक सेटिंग, ओके। आपको क्विक सेटिंग पे जाना है, यहाँ पे ऊपर सबसे फर्स्ट ऑप्शन आ जाएगा see all search setting, okay. आप जब इस पे क्लिक करेंगे, इस पे क्लिक करते ही आपको सबसे बॉटम में आना है, इसमें आएगा रीजन सेटिंग्स, ओके। इसमें आप शो मोर करेंगे, आप जिस भी कंट्री के लिए प्रोडक्ट रिसर्च कर रहे हैं, मेटा SEO बना रहे हैं, वो कंट्री आपकी हमेशा सेलेक्टेड रहनी चाहिए। जैसे हम यूनाइटेड स्टेट के लिए बना रहे हैं तो मैंने यूनाइटेड स्टेट ऑलरेडी सेव कर रखा है। आप जब फर्स्ट टाइम करोगे तो आपका इंडिया सेव होगा अगर आप इंडिया से कर रहे हो, ओके। तो आपको इंडिया से हटा के जिस कंट्री के लिए आप प्रोडक्ट रिसर्च कर रहे हो आपको वो कंट्री को यहाँ सेलेक्ट करना है और उसके बाद सेव करना है। सेव करने के बाद यहाँ पे क्लोज का ऑप्शन आएगा, आप क्लोज करोगे ऑटोमेटिक आपका पेज रिफ्रेश होगा। और अब आप देखोगे तो आपको अमेज़न पहले डॉट इन बता रहा था, आप अमेज़न डॉट कॉम बताने लग गया है, करेक्ट। तो ये यूएसए के प्रोडक्ट रिसर्च पेज आ गया है, ठीक है। जब ये पेज आ जाता है उसके बाद आपको क्या करना है, आपको करनी है आपकी इमेज जो है उसे अपलोड। तो फर्स्ट स्टेप क्या हो गई, आपका जो प्रोडक्ट का नाम है, ठीक है, स्पोर्ट्स ब्रा, किसके लिए तो ये प्रोडक्ट है, वुमेन्स के लिए। तो आपने उसको सर्च किया और आपकी सेटिंग चेंज की यूनाइटेड स्टेट के लिए, करेक्ट। पहली स्टेप ये हो गई। सेकंड स्टेप हो गई आपको प्रोडक्ट की जो भी इमेज है उसे आपको है ना अपलोड करना है, राइट, गूगल पे। तो आपने उसे अपलोड कर दिया है यहाँ पे। अपलोड करने के बाद में आप, आपका जो सवाल था कि सेम इमेज नहीं मिलती है, सेम नहीं मिलेगी, लेकिन उससे रिलेटेड इमेज मिलेगी आपको, ओके। तो हमें रिलेटेड इमेज लेनी है, ओके। आप यहाँ पे आके देख सकते हैं कि इस तरीके की रिलेटेड इमेज कौन सी आ रही है। जैसे ये वाली जो इमेज है ये इससे रिलेटेड आ रही है, ओके। ये आ रही है breast factory nine double one dot com. तो आप देखो, आप पहले ना डॉट इन के काफी सारे ऑप्शन आ रहे थे, यहाँ पे सर्च किया था हमने। अब सारे जो सर्च आ रहे हैं ना वो डॉट कॉम से आ रहे हैं, ओके। डॉट इन के बहुत लिमिटेड आ रहे हैं, लेकिन सबसे ज्यादा डॉट इन आ रहे हैं, ओके, डॉट और इन भी क्यों आ रहे हैं, क्योंकि ये भी है ना वर्ल्ड में काफी सर्च किए जा रहे हैं इस वजह से। ओके, तो अभी इसमें आप डिजाइन में खुद भी देख सकते हो कि यूनिवर्स से रिलेटेड है ना इसमें डिजाइन आ रही है, ठीक है। तो आप ये वाली डिजाइन देख सकते हो, ग्रेविटी के नाम से आ रही है डिजाइन, है ना। तो आप इस डिजाइन को ओपन करोगे, इस प्रोडक्ट को, ठीक है, इसकी डिटेल्स देखोगे आप कि इसमें क्या है, इसका टाइटल लिया हुआ है, ठीक है। तो इसमें आ रहा है इसका नाम zero gravity, okay, sports bra भी लिखा आ रहा है, मतलब ये दोनों चीज सर्च हो रही है। तो ये नाम आ गया अपने पास जीरो ग्रेविटी, ओके। तो हमारे पास अभी किसका आ, नाम हमें रिसर्च से मिला है, हमें मिला है इसका डिजाइन का नाम, ओके, ठीक है। कलर हमें पता है कि उसका कलर कौन सा है, प्रोडक्ट का जो भी कलर है वो तो आप खुद आइडेंटिफाई कर सकते हो, रेड है, ब्लैक है, ब्लू है, ग्रीन है, क्या नाम है, करेक्ट, ठीक है। तो जैसे एग्जांपल के लिए ये वाली स्पोर्ट्स ब्रा है, इसका है ना का, कलर जो आ रहा है वो क्रीम आ रहा है, ठीक है, स्किन कलर आ रहा है, ठीक है। तो ये स्किन है, ये किसी न किसी एनिमल की स्किन है, तो कलर का नाम भी स्किन कलर भी बोला जाता है, ठीक है, वो ले सकते हो। इसमें ब्लैक ज्यादा यूज आ रहा है तो ब्लैक हो गया, इसमें ब्लैक यूज आ रहा है तो ब्लैक हो गया, राइट। जिस डिजाइन में जो कलर ज्यादा यूज हो रहा है उस, उसका हमें, हम उसका नाम देंगे, ओके। तो हमने क्या अब प्रोडक्ट रिसर्च करें, सबसे पहला क्या हो गया, प्रोडक्ट का नाम, ठीक है। तो ब्लैक कलर की स्पोर्ट्स ब्रा है, ब्लैक कलर दे दिया, ठीक है। उसके बाद डिजाइन का नाम क्या है, हमने सर्च करके ले लिया जीरो ग्रेविटी, राइट, ठीक है। तो ये हो गया अपना कलर, उसके बाद हो गया डिजाइन का नाम। उसके बाद सिंपल काम है प्रोडक्ट नेम, ठीक है। अब प्रोडक्ट नेम क्या है, ये तो आपको रिसर्च करने की जरूरत नहीं है, है ना। प्रोडक्ट क्या है, स्पोर्ट्स ब्रा है, करेक्ट। तो आपको लिखना है स्पोर्ट्स ब्रा, ठीक है। तो आपका हो गया प्रोडक्ट नेम, ठीक है। उसके बाद प्रोडक्ट कैटेगरी क्या है, ये किसके लिए ये प्रोडक्ट, ठीक है। तो वुमेन, फॉर वुमेन, करेक्ट। तो अब यहाँ पे ये आ गया अपना एक टाइटल बन के रेडी हो गया, करेक्ट, ठीक है। अब इसको क्या करना है, इसमें आपको चेंजेस करना है, तो वुमेन की जगह पे आप वुमेन्स ले सकते हो, या आप लिख सकते हो वुमेन फैशन, ठीक है, for women fashion, for women clothing, ठीक है, या ले सकते हो वुमेन अपेरियल। तो आप ऐसी तरीके के कीवर्ड्स ले सकते हो जो सबसे ज्यादा सर्च होते हैं, ठीक है। तो आपको ये कीवर्ड्स कहां से मिलेंगे, ये कीवर्ड्स का टूल है आपका chat GPT, okay. Chat GPT आपको इंस्टेंटली आपको इसका रिसर्च करके बता देगा कि ये इससे रिलेटेड आपके क्या-क्या है ना इसमें कीवर्ड्स आ रहे हैं, ओके। तो मैं आपको बताता हूँ चैट जीपीटी का, ये चैट जीपीटी हमने ओपन किया, ठीक है। अब इसमें भी आपको टाइपिंग करने में टाइम ज्यादा कंज्यूम नहीं करना है, ठीक है। आपको क्या करना है, सिर्फ इसको कॉपी करना है। यहाँ पे जैसे लिख लिया आपने क्लोथिंग, वुमेन क्लोथिंग, तो आपको कॉपी करना है यहाँ से और पेस्ट करना है। इसको लिखना है please suggest related best short title, ठीक है। आपने जब ये लिख दिया तो ये आपको इससे रिलेटेड बता देगा, ओके।
Sure.
ठीक है, तो आपको इस, आ, जो भी है ना, ऊपर शर्ट लिख दिया है मैंने, आ, तो इसलिए उसने ना शर्ट को सर्च कर लिया है। ओके, वुमेन को clothing top suggestions related the same. ठीक है, आप जो भी इस पे सर्च आप उसको बोलोगे वो खुद सर्च करके दे देगा आपको। ओके, तो आप इसमें से ना ले सकते हो जो भी आपको नाम लेने हैं इसमें से। ठीक है, जैसे बोहो ब्यूटी आ रहा है ये ज्यादा सर्च होता है, स्पोर्ट्स वाइब से ये ज्यादा सर्च हो रहा है, ठीक है, क्लासिक कूल है ये सर्च हो रहा है, ठीक है, प्लेफुल प्रिंट है ये ज्यादा सर्च होता है, ठीक है, गूगल से सर्च दे देगा आपको टॉप क्या है। ठीक है, रिलैक्स्ड एंड कॉम्फी हो गया, ठीक है, तो इस तरीके के जो भी है वो सर्च आप ले सकते हो इसमें से। ओके, तो आप इसको जैसे एग्जांपल के लिए यहाँ पे वुमेन क्लोथिंग ले रहे हो तो इसमें आप रिलैक्स एंड कॉफी भी यूज कर सकते हो। ओके, तो आप इस तरीके से एक टाइटल, टाइटल के साथ में कीवर्ड्स ले रहे हो बहुत सारे। एक तो ब्लैक वर्ड जो ये खुद ही एक कीवर्ड है, उसके बाद जी, जीरो ग्रेविटी है जो ये ऑलरेडी सर्च हो रहा है इस डिजाइन के नाम से, स्पोर्ट्स ब्रा ऑलरेडी एक कीवर्ड है, वुमेन क्लोथिंग एक ऑलरेडी कीवर्ड है, relax and comfy already create है, कीवर्ड है। तो आपके एक सारे कीवर्ड्स आ गए इसमें मेन। ओके, तो आपको इस तरीके से एक टाइटल बनाना है। आपने एक टाइटल बना दिया, अब आपको क्या करना है, इस टाइटल को आप एक और आप की पॉइंट है जो आप नोट करके रख लो, आपकी जो भी डिवाइस है उसके अंदर ग्रामरली जो ऐप है वो आपका इंस्टॉल होना चाहिए, वो भी फ्री सर्विसेज है, आपको पेड लेने की जरूरत नहीं है, ताकि टाइपिंग में आपकी कोई भी मिस्टेक होती है तो ग्रामरली बता देगा ये रॉन्ग है, तो उसको आप करेक्ट कर सकते हो। ओके, तो आपको ये की पॉइंट है ये हमेशा नोट करके रखना है। तो आपने ये टाइटल ले लिया, इसको कॉपी किया, टाइटल को कॉपी करके अब हमें चेक करना है कि गूगल पे कैसे दिखेगा। तो हम आ जाएंगे to the web dot com पे, जो हमने स्टार्टिंग में हमने जिस टूल के लिए डिस्कस किया था। ओके, तो टू the web पे आएंगे, यहाँ पे पेज टाइटल लिखा हुआ आ रहा है, तो यहाँ पे हम उसको पेस्ट कर देंगे। आप देखोगे पेस्ट करोगे तो ये दिखा रहा है page title is 446 pixel long. Okay, अब यहाँ पे क्या आ रहा है ना, ग्रीन में आ रहा है, ग्रीन चेक मार्क आ रहा है। ओके, अब ये ना गूगल पे कैसा दिखेगा यहाँ दिखा रहा है, डेस्कटॉप पे कैसा दिखेगा, मोबाइल व्यू पे कैसा दिखेगा। ठीक है, अगर मैंने इसकी टाइटल की लेंथ बड़ी रख ली, ओके, जैसे मैंने डबल बार कॉपी पेस्ट डाल दिया, ठीक है, एग्जांपल दिखा रहा हूं मैं आपको, डबल कॉपी पेस्ट नहीं करना है, पूरी एक टाइटल लॉन्ग बनानी है। ओके, तो अगर आपने डबल डाल दिया तो ये रेड में आ गया, देखो ये वार्निंग देने लग गया है ना। क्यों वार्निंग दे रहा है ये, जब आप ऊपर देखोगे गूगल पे कैसा दिखेगा, तो यहाँ पे क्लोथिंग ब्लैक जीरो जो लिखा है इसके बाद ट्रिपल डॉट आ गए, ट्रिपल डॉट आ गए मतलब आपकी डिस्क्रिप्शन पूरी जो आ रही है, टाइटल जो आ रहा है वो गूगल के ऊपर पूरा नहीं दिख पाएगा। ओके, तो आपको कहां तक लेना है, इतना एरिया को डिलीट करना है, तब आपका ग्रीन होगा। ओके, इतना एरिया आपका ग्रीन सेक्शन में आ रहा है। तो आपके पास कितने वर्ड्स एक्स्ट्रा हो गए यहाँ पे, दो वर्ड्स आप और यहाँ पे डाल सकते हो। ओके, तो आपको पूरा टाइटल कैसे बनेगा, वुमेन्स क्लोथिंग तक डाल दिया और आपको यहाँ पे और भी कुछ लिख सकते हो, वुमेन क्लोथिंग फैशन वर्ड लिख दिया, एग्जांपल के लिए दे रहा हूं मैं, ठीक है, या फिर आपने लिख दिया फैशन वियर, ठीक है। अब आगे आप फोर लिखोगे, फिर और कुछ लिख दिया जैसे गर्ल लिख दिया, तो देखो गर्ल लिखते ही रेड हो गया, राइट। तो आपको लिमिटेड में रखना है जितना ग्रीन में रहता है ये पिक्सल्स, क्लियर। तो ये आपका बन गया टाइटल। यहाँ से ये टाइटल को अब आप कॉपी करोगे और यहाँ से जहां से कॉपी करके इधर पेस्ट करके वेरीफाई करके आपने वापस एक प्रॉपर टाइटल बनाया और कीवर्ड ऐड करके उसी को आपको यहाँ पे पेस्ट करना है, क्लियर। तो ये हो गया आपका टाइटल बन गया आपका प्रोडक्ट का सर्चेबल, जिसमें सबसे ज्यादा कीवर्ड्स है, क्लियर। फिर आपका शॉर्ट काम हो जाता है, बहुत टाइम कंज्यूम नहीं होगा, उसमें शॉर्ट काम करना है प्रोडक्ट डिस्क्रिप्शन बनाने का। इसी टाइटल को आपको करना है कॉपी, ठीक है। डिस्क्रिप्शन में कुछ सेकंड का टाइम लगेगा आपको, ठीक है। यहाँ पे लिखना है बेस्ट प्रोडक्ट डिस्क्रिप्शन फॉर, और आपको आपका टाइटल है वो पेस्ट करना है, ओके। आपका टाइटल पेस्ट किया और एंटर कर दिया। एंटर करते ही ये खुद अपने को एक डिस्क्रिप्शन दे देगा उस प्रोडक्ट से रिलेटेड, ओके। तो आपको क्या करना है, आपको इसमें से जितनी भी डिस्क्रिप्शन लेनी है, आपको अगर पूरी डिटेल डिस्क्रिप्शन लेनी है तो आप पढ़ के जितना भी कंटेंट लेना चाहते हो आप ले सकते हो। अगर आपको टॉप लाइंस लेनी है आपकी प्रोडक्ट्स की तो आपने वो प्रोडक्ट्स की है ना डिस्क्रिप्शन की ये रीड कर ली टॉप लाइंस, इसको सिर्फ कॉपी करना है। एक खाली थोड़ा सा आपको आइडिया लगाना है कि उसके अंदर अपने ब्रांड अपना जो टाइटल है उससे रिलेटेड कंटेंट है या नहीं है, और उसको यहाँ लाके पेस्ट करना है, करेक्ट। तो आपकी जो भी आपका टाइटल था उसकी डिस्क्रिप्शन मिल गई। अब उसमें कितना टाइम लगा, कुछ सेकंड्स लगे, राइट, ठीक है। तो ये काम हो गया आपका। सबसे जो थोड़ा मेजर टाइम जाएगा सिर्फ वो इसमें जाएगा, इतनी सी रिसर्च में। जब वो भी आपकी रेगुलर करोगे तो आपको फास्ट हो जाएगा, आप दो से तीन मिनट में इसको रिसर्च कर सकते हो क्विकली, ओके। फिर उसके बाद कुछ सेकंड्स लगेंगे आपको डिस्क्रिप्शन के लिए, प्रोडक्ट डिस्क्रिप्शन होगी तो आपकी प्रोडक्ट डिस्क्रिप्शन आ गई। फिर आपको क्या लेना है, प्रोडक्ट टैक्स। टैक्स कहां से लोगे, टैक्स के लिए आपको सेम करना है, ठीक है। आपने जो टाइटल लिया था इसी टाइटल को आपको कॉपी करना है, ठीक है। यहाँ पे लिखना है आपको top keywords for title, title को कॉपी पेस्ट कर दिया आपने, ठीक है। तो आप यहाँ पे लिख सकते हो टॉप, आपको जितने कीवर्ड चाहिए, आपको थर्टी कीवर्ड चाहिए, ठीक है। तो आप यहाँ पे लिखोगे टॉप थर्टी कीवर्ड्स, ओके। आप यहाँ से लिखोगे, ये जो शॉर्ट आगे वर्ड्स जो लिख रहे हो ना, आप कॉपी पेस्ट करके इसको एक जगह पे आपकी एक फाइल में लिख के रख सकते हो, ताकि सब जगह से आप कॉपी पेस्ट करो। हर हर बार यहाँ पे आके आपको बार बार लिखना नहीं है कि टॉप थर्टी कीवर्ड्स फोर, ठीक है। तो आपको हर चीज को कॉपी पेस्ट करना है, ओके। तो यहाँ पे आपने टॉप की जगह का भी लिख दिया बेस्ट, ठीक है, या फिर आप लिख दोगे most searching on Google thirty keywords four, ठीक है। तो ये जो स्टार्टिंग की लाइन है ना, सब में सेम रहेगी, तो आपको कॉपी पेस्ट करके एक जगह रखनी है, क्लियर।
ठीक है। अब यहाँ पे ना मैंने ग्रामरली ऐड कर रखा है तो वो ऑटोमेटिक बता रहा है कि कौन सा वर्ड है ना ग्रामर के हिसाब से सही आना चाहिए, ठीक है, तो वो ऑटोमेटिक बता रहा है। तो हमेशा ग्रामरली आप है ना उसको इंस्टॉल करके रखो। अब ये आपने कर दिया, आपने टाइटल कॉपी पेस्ट कर दिया और ये लाइन हमेशा आपको सेम रखनी है, इसमें सिर्फ टॉप में आपको चेंज करना है, या तो टॉप थर्टी कीवर्ड्स लिख सकते हो, best thirty keywords, more searching, इस तरह के कोई भी आगे वर्ड चेंज करना है आपको, ठीक है। और फोर के बाद आपको लिखना है थर्टी कीवर्ड्स फोर, उसके बाद आपको जो टाइटल था आपका, आपको टाइटल को इधर से कॉपी पेस्ट करना है, ठीक है, और एंटर करना है। जैसे ही आप एंटर करोगे चैट जीपीटी ऑटोमेटिकली आपको उसके कीवर्ड्स दे देगा। ओके, थर्टी कीवर्ड्स दे देगा, बेस्ट कीवर्ड जो गूगल पे सर्च होते हैं, जो टॉप सर्चिंग में, क्लियर, ठीक है। तो अभी आपको ये सारे कीवर्ड्स आ गए, राइट। तो आपको थर्टी कीवर्ड्स तो यहीं से मिल गए जो गूगल पे सबसे ज्यादा सर्च होते हैं, ठीक है। अब इसको आपको कॉपी पेस्ट के लिए इजी बनाना है, क्योंकि यहाँ से अगर आप इसको कॉपी पेस्ट करोगे तो नंबर्स आ जाएंगे, ओके। लेकिन जब हम Shopify या किसी भी वेबसाइट पे हम किसी को भी पेस्ट करने जाते हैं ना कीवर्ड्स को, तब है ना इस तरीके के नंबर्स आएंगे तो वो सर्च इंजन में नहीं जा पाता है, ठीक है। तो ऑटोमेटिक उसको सर्च इंजन में जाने के लिए हमें क्या चाहिए होते हैं कि सारे जो कीवर्ड्स है वो एक लाइन में आए with the comma and space, ठीक है। तो आपको जो ये टाइटल आए इसी के लिए आपको यहाँ पे क्या एक लाइन लिखनी है, ये भी आप कॉपी पेस्ट करके रख सकते हो। Please give me all above in one line with commas, ठीक है। ये कॉपी करके रख लिया तो आपने जैसे इसको सर्च किया और इसको लाइन को लिखा और एंटर कर दिया, तो जितने भी थर्टी कीवर्ड्स आपने टाइप किए वो कोमा लगा के एक स्पेस देके और सारी एक लाइन में आ जाएंगे, ओके। तो आपका जो डेटा है ना आपको कॉपी पेस्ट का करना है, यहाँ पे एक सर्च करना है और उसके बाद कॉपी पेस्ट करना है उसको, क्लियर, ठीक है। मैं वापस से इसको पेज को रिफ्रेश कर लेता हूँ, थोड़ा इंटरनेट शायद स्लो है इस वजह से वो नहीं दे रहा है सर्च, तो मैंने उसको पेस्ट कर लिया। मैं न्यू चैट खोल के पेस्ट करके देखता हूँ उसको। ओके ओके, कीवर्ड्स जो थे हमारे यहाँ पे थे इस वाली में, इसलिए वो है ना नहीं दे रहा है यहाँ पे। तो हम लोग अगर ये लाइन भी लिखते हैं तो इसमें भी शॉर्ट है, उसको भी आप शॉर्ट कर सकते हो। इसका एक और शॉर्ट तरीका है कि वो कंप्लीटली यही दे देगा। आ, यहाँ पे लिखो आप thirty popular keywords related to this, ठीक है। तो यहाँ पे related to the this title और लास्ट में लिख दो in one one line with commas, ठीक है। तो आप जो मैंने वर्ड बोला वो आप यहाँ पे भी लिख सकते हो, ओके, साथ में ही। तो ये देखो जितने भी है ना आपको कीवर्ड्स दे रहा था ना, वो आपने एक ही वर्ड लाइन यहाँ पे लिख दी, ठीक है, विद कोमास लिख दिया इन वन लाइन, तो उसने सारे वर्ड है ना वन लाइन में दे दिए आपको, ओके। लास्ट का डॉट नहीं लेना है और आपको इसको कॉपी करने जितने भी कीवर्ड आ गए मोस्ट सर्चिंग, और आपको यहाँ पे पेस्ट कर देना है, राइट। आप फिफ्टी लिख दोगे तो फिफ्टी आपको वहीं से मिल गए, लेकिन हमें कभी भी प्रोडक्ट टैग लेते हैं ना तो हम प्रोडक्ट टैग और कीवर्ड्स को दो तीन प्लेटफॉर्म से लेना चाहिए हमें। उससे फायदा ये होता है कि आपको हर जगह से आपको है ना टैग्स मिलते हैं, तो हर जगह रिसर्च बढ़ जाती है आपकी, ठीक है। कस्टमर जो भी इस प्रोडक्ट को सर्च करेगा ना जब भी, तो वहां पे वहां से रिसर्च बढ़ जाती है। तो पहले हमने क्या मैक्सिमम जो कीवर्ड से पच्चीस तीस वो हम ले, ले लिए चैट जीपीटी से। हमेशा कोई भी आप प्रोडक्ट का SEO करते हो तो मिनिमम उसके जो प्रोडक्ट टैग्स या कीवर्ड्स होने चाहिए ना, कम से कम एक प्रोडक्ट के आपको विक्स पे वेबसाइट बना रहे हो, Shopify पे बना रहे हो या वर्डप्रेस पे किसी भी वेब डिजाइन कर रहे हो आप, या आपके खुद के प्रोडक्ट ऐड कर रहे हो, कम से कम पचास टैग्स डालो आप उसके अंदर, ठीक है। पचास कीवर्ड्स डालो तो आपके चांस बढ़ जाते हैं सर्च होने के, ठीक है। अब मैंने क्या किया है कि इसका डाल दिया है, अब है ना इसी के मेरे को लॉन्ग टेल कीवर्ड्स भी चाहिए। तो आपको <clears throat> मैंने बताया था कीवर्ड्स के अलग अलग टाइप होते हैं। एक है ये रेगुलर कीवर्ड्स, एक होते हैं लॉन्ग टेल। लॉन्ग टेल मतलब कि जो आ, लंबे वर्ड्स होते हैं जिसे सर्च ज्यादा किया जाता है, ठीक है। तो हम लॉन्ग टेल कीवर्ड कैसे सर्च करेंगे, जितने कीवर्ड्स हमने सर्च किए हैं उसी के, के लिए हम लिखेंगे please suggest for above long tail keywords, ठीक है। ये लाइन को भी आप कॉपी पेस्ट करके रख दोगे तो हमेशा आपको टाइप नहीं करनी है। आपको इसके लिए जो जो रिसर्च करनी पड़ रही है उसके लिए आपको ये जो भी आप सर्च के लिए लाइन लिख रहे हो, अगर सेम काम कर रहे हो तो आप कॉपी पेस्ट रख सकते हो, ओके। तो आपने यहाँ पे सर्च कर दिया, तो अबोव में आपको जो भी कीवर्ड सर्च हुए हैं उसी के लॉन्ग टेल कीवर्ड जो है वो आपको चैट जीपीटी सजेस्ट कर देगा, ओके। तो आपको क्या करना है, यही लॉन्ग टेल कीवर्ड जो है उन्हें आपको है ना वहां पे कॉपी पेस्ट करना है, ठीक है। ठीक है, अब इसको भी आप वैसे ले सकते हो with comma and one line, okay. तो इसको लिख सकते हो I need all this with commas, I need all this with commas in one line, okay. और जितना भी आपके कंटेंट था उसको पेस्ट कर दो, तो यहाँ पे है ना वो कोमा और स्पेस लगा के आपको दे देगा ये सारा, ठीक है। तो लॉन्ग टाइटल जो है आपके लॉन्ग टेल टाइटल वो भी आपको आ जाएंगे। मैंने ऊपर यहाँ पे लिखा नहीं था, अगर मैं यहीं पे लिख देता लॉन्ग टेल टाइटल के लिए कि with commas in one line, तो सारे उसी तरीके से दे देता, ओके। तो आपको उस तरीके से टाइपिंग करके इसको रिसर्च के लिए ऑर्डर्स देने चैट जीपीटी को, तो उस तरीके से रिसर्च कर देगा। तो मैंने दस और यहाँ से ले लिए, थर्टी प्लस टेन आपके पास कितने आ गए, फोर्टी आ गए, ठीक है। अब टेन कीवर्ड्स और आपको कहाँ से लेने, आपको लेने हैं गूगल से, ओके। तो गूगल से क्या करोगे आप, गूगल पे आए, ठीक है, आपका जो टाइटल है, ठीक है, वो टाइटल क्या है, जीरो ग्रेविटी स्पोर्ट्स ब्रा, ठीक है। तो आप उसको कॉपी करोगे, सबको कॉपी पेस्ट ही करना है। अब जीरो ग्रेविटी स्पोर्ट्स ब्रा आप जब आपने लिख दिया तो आप देखो इसके अंदर है ना ऑलरेडी टाइटल सजेस्ट कर दिए है ना। जो भी आ रहे हैं उनको यहाँ से कॉपी करो, यहाँ पे आप आओ, पेस्ट करो, कोमा स्पेस दो, फिर से सेकंड पे ड्रॉप डाउन की से आओ, कॉपी करो, पेस्ट करो, कोमा लगाओ, स्पेस दो, फिर से थर्ड वाले को आप कॉपी करो, पेस्ट करो, यहाँ पे कोमा लगा के स्पेस दो। हमेशा कॉपी पेस्ट के बाद ड्रॉप डाउन की को यूज करना है आपको, ना कि एंटर करना है हर एक के लिए, है ना। ये ड्रॉप डाउन की यूज करोगे तो ऊपर नीचे ऑटोमेटिक हो जाएगा, ऊपर वाले सेक्शन में आ जाएगा। कंट्रोल ए करके कॉपी करना है और यहाँ आके पेस्ट करना है आपको टेक्स्ट में, कोमा स्पेस देनी है, फिर वापस यहाँ से आए, कंट्रोल ए करके कॉपी किया, पेस्ट किया। इस तरीके से आपने 50 टैक्स बना लिए, है ना। तो हमने तीन जगह से रिसर्च करके इसके, है ना, टैक्स ले लिए, कीवर्ड्स ले लिए, राइट, है ना। तो आपका एक कीवर्ड SEO हो गया, ठीक है। उसके बाद नेक्स्ट आ जाता है अपना कि मेटा टाइटल कैसे करना है, मेटा डिस्क्रिप्शन कैसे करना है, ओके, और उसके बाद फोटो SEO कैसे करना है, ठीक है। ये तीन चीज हमारे पास आ रही है कि इन तीन, तीनों चीजों को कैसे हम लोगों को आ, किस तरीके से इसके लिए रिसर्च करनी है इसी टाइटल से, ओके, ठीक है। तो हम नेक्स्ट वीडियो में कवर करेंगे कि इन तीनों को हमको इस टाइटल से कैसे meta SEO, meta product description और फोटो एलटी टेक्स्ट को SEO करना है हमें, ठीक है।